हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक मैं हूँ अभ्युदर शर्मा और आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं हमारी किलास 10 की मैट्स बुक का सेकेंड चैप्टर जिसका नाम है पॉलिनॉमियल्स तो इस प्लेलिस्ट से आप लोग जोड़े रहिएगा आपको ये चैप्टर पूरे अच हुता है है तो जिक आपको ऑफ एकक्स एकवर डू हुर एक सबस्क्री चैपको अभियर हमाआरे है कोड्रेटी갈 पैशाँ पर अभिवाफ यहां पर यह कुओने है a x का coefficient है b मतलब x2 का coefficient मतलब जो x2 से चिपका हुआ है constant x2 का coefficient है a ठीक है x का coefficient है b और यह c तो पहले से यह constant term है तो यहां पर x2 का coefficient जो a है हमारा अगर यह a गलती से भी 0 हो गया तो देखो अगर a 0 हो गया तो क्या होता है तो हमने a की जगे 0 लिख दिये तो 0 into x2 बाकी सब तो normal है तो अब यह जो polynomial बन जाएगा 0 into x2 क्या होगा 0 को किसी चीज़ से multiply करो तो answer आएगा 0 तो आ गया हमारा जो यह यह आ जाएगा हमारा polynomial यानि की bx plus c अब इस polynomial की degree क्या है मतलब x की highest power क्या है यहाँ पे एक ही x है यहाँ पे और उसकी highest power भी obviously वही होगी तो x की power 1 है यहाँ पे यानि की अगर किसी भी polynomial में degree 1 है तो वो है एक linear polynomial यानि की अभी एक linear polynomial है लेकिन अगर a की value हम 0 नहीं डालते तो यह हो जाता है quadratic polynomial इसलिए हमें बताया जाता है generally कि यह अगर एक x square plus bx plus c एक quadratic polynomial है where a is not equal to 0 तो यह हमारा quadratic polynomial यह हमारा linear polynomial